बारी बाती शवाल हम दो करते हैं शवाल है 15 cm लंबाई वाज़े एक वर्दा काल रुमाल के चारों और लगाने के लिए कितनी घंबी लेश की जबुरत होगी यदि ऐसे 5 रुमालों में लेश लगानी हैं तो आश्यक लेश की लंबाई बताओ तो यहां भी हमें घहराने की बिल्कुल भी जबुकत नहीं हैं यहां दो प्रश्णों को एक किया गया है तो चलिए हम बारी बारी से एक एक शवाल खल करते चलते हैं और सबसे पहले क्या दिया गया है यहां हम देख लेते हैं दिया गया है पढ़ते हैं, 15 cm लंबाई वाले के वर्गाकार रुमाल के चारो, मतलब हमें बता दिया कि जो वर्गाकार रुमाल है, उसकी घुजा की लंबाई कितने हैं? 15 cm कुली से हैं, वर्गाकार रुमाल की घुजा या उसका एक छोड़, घुजा की लंबाई यहां है, इतना 15 cm कैसा रुमाल है, जहां रहते हैं, वर्गाकार रुमाल, तो चलिए, हमें फुल माल बना लेते हैं, वर्गाकार यहां होगे एक वर्गाकार रुमाल, खुल मिनांगे दिये, A, B, C, D और इसकी भुजा की लंबाई की इतनी है, 15 cm क्यूंकि वर्ग है, तो इसकी चारों को जाएं, समाल लंबाई की होंगी, यहां की 15 cm होगा, 15 cm, 15 cm, यह हमारा वर्गा का रुमाल तयार होगे, अब उसमें क्या आता जा रहा है, इस रुमाल के चारों लखाने से कितनी लंबी लेश की जवरत होगी, यहां की रुमाल है, इसके चारों लेश लगाना है, तो उसकी लंबाई क्या होगी, कितनी लंबी लेश चाहिए, तो इसके लिए चाहिए करना होगा, जितना इस रुमाल के चारों की लंबाई होगी, उतनी लंबी हमें लेश की जवरत होगी, और उशी कहुँन क्या कहते हैं, इसके चारों की लंबाई कहुँन क्या कहते हैं, उश्ये हम कहते हैं परिमाद, तो शब से पहले हम इस वर्गापार रुमाल का परिमाद मालू करते हैं, है तो चलिए शुरू करते हैं वर्गा कार रूमाल का परिमा क्या होगा चार घुड़ा घुजा या घुजा की लंबाई पंदरा सेंटी मीटर पर पंदरा सेंटी मीटर तो पंदरा चांट शाट सेंटी मीटर इस रूमाल के चारों और लेश लगाने के लिए हमें साट सेंटी मीटर लंबाई की लेश चाहिए एक रूमाल के लिए है अब प्रष्नम्ध में आगे बढ़ते हैं यदि ऐसे पांच रूमालों में लेश लगानी हो तो आश्यट लेश की लंबाई बताओ या तो हो एक रूमाल हमें पूचा जारा है इसी आतार के पांच रूमा मालों में हमें लेश लगानी है कि यह दूसरा लुमार यह तीशिरा यह चांथा और यह पांच वर एक दो तीन चार पांच इन पांचों रुमारों में हमें लेश लगानी है सब बराबर आपके तो हमें एक रुमार के लिए इतना और ऐसे हमें पांच रुमारों में लगाने हैं चलिए दिख लेते हैं, चूंकि एक रुमाल के लिए आवश्यक लेश की लंबाई, चाहिए 60 cm यहीं है, अभी आश्यक पल्ष्यक लगाला, इसलिए 5 पात रुमाल, रुमालों के लिए आवश्यक लेश की लंबाई, यह किसना हो जाए, एक रुमाल में हमें साच सेंटिमिटर लग रहा है, हर एक के लिए साच सेंटिमिटर चाहिए है, यह साच सेंटिमिटर नएए, एक के लिए साच वैसे मतलब आप यह की जिए कि इन पांचों साच को जोड लीजिए, कि यहां कि पांच बुड़ा साथ सेंटीमीटर यह दोनों ही एक ही है तो यहां में क्या मिला सुनिया अर्शा पंचे तीस तीन सब सेंटीमीटर जो नेश है उसकी जोगत होगी हमें पांच मालों में लगाने के लिए तो जैसे मैंने कहा यह तो हम करें पांच बुड़ा साथ सेंटीमीटर या चूंकि हमें हर एक लिए साथ सेंटीमीटर चाहिए तो हम इन पांच बार जो शाय है उसके जोड़ लेते हैं तो भी हमें और श्यक्रेस की लंबाई मालूम हो जाए तो किसी भी प्रश्णा को देख यए फ्रस्णा की लंबाई को देखकर हमें धढ़राना पिलकुल भी नहीं है हम है उस प्रस्णा को बार बार पढ़ना है और समझने की कोशिस करना है कि क्या पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है, जैसे खिए यहां हमें दो फ्रस्ण एक शाँते पहला कि आए पनागी लेश की यृ системयThe थ्यूंद participar जोड़ कुएया गया कि यृष रूसल और प्रश्ण की रहां की। तो यहां दो प्रश्ण एक्षान है पर हम अगर एक एक प्रश्ण को लेकर चलें पहला प्रश्ण हल करें फिर उससे आगे बढ़ें तो हम शवाल को आशानी से हल कर सकते हैं तो ध्यान रखें शवाल की लंबाये को देखकर हमें बिल्कुल भी घबराना नहीं है